आपने कहा कि जैसे ही सरकार बनेगी जन सुराज की, एक घंटे के भीतर, एक घंटा भी नहीं लगेगा, सराब बंदी आप खत्म कर देंगे, क्या फैदा होगा आपको? क्योंकि सराब बंदी से किसी समाज, किसी राज्य, किसी देश का कभी मानो सबता की इतिहास में किसी ने अपना विकास किया हो सराब बंदी के जरिये इसका कोई प्रमान कहीं दुनिया में है नहीं अलग-अलग समय काल-खंड में लोगों ने, सरकारों ने, समारास्मी तो अंगबल की ये ठो गया प्रयास किया, नहीं नहीं, मैं दुनिया की बात कर रहा हूँ, अमेरिका में भी लागू करके बेचा गया प्रमान ये है कि नहीं, इसके जरिये कोई फाइदा नहीं से नुकसान है दूसरी बात, भीहार में नितिसकुमार और उनके कुछ चेले चपाटे बताते हैं कि गांधी जी ने ऐसा कहा, मैं दो साल से कह रहा हूँ, उससे पहले से कह रहा हूँ कि गांधी जी ने अगर कहीं कहा है कि कानून बनाकर सराबंदी लागू सरकार को करना चाहिए, ये वाक्ये मुझे दिखाईए, ये उनके सब्द सुनाईए और मैं बिल्कुल नितिसकुमार का चरण चुकर माफी मांगने को तयार हूँ गांधी जी ने आज तक कहीं जीवन में ये नहीं कहा कि सरकार को कानून बनाकर सराबंदी लागू करना चाहिए, गांधी जी ने सराबंदी को एक सोसल एफ़र्ट के तोर पर देखा, ये तो ऐसे हुआ, कि गांधी जी ने ये भी कहा कि वेजिटेरियन होने के बड़े फा दूसरा गांधी जी ने ऐसी कोई बात कहीं नहीं, तीसरी बात, सराबंदी लागू है कहां, अगर एक बार को मान भी ले कि कुछ इसका फाइदा है, तो फाइदा तो तब होगा जब लागू होगा, दवा का फाइदा है, तो दवा खाये का तब तो फाइदा होगा, सराब बंदी लागू नहीं है सराब के दुकान बंद हो गए होम डिलिवरी चालू हो गए और इस पूरे निर्णा का असर क्या हुआ हर साल बिहार जैसे गरीब राज्य का बीस हजार करोड रुपया का रेविन्यू का लॉस हो रहा है यह पैसा जा कहा रहा है यह पैसा जा रहा है भरस्ट पुलिसवालों के पास, अफसरों के पास और माफ्याओं के पास बिल्कुल और इस पूरे का जो को ले रली नुकसान है कि पूरा प्रसासन सराबंदी को लागू करने उस से पैसा कमाने उसको छिपाने, उसको फसाने में लगा हुआ है समाने पुलिसिंग का काम छोड़कर पूरा यही कर रहा है तीसरी बात सुनिए टोटल 6,36,000 केस हुए हैं सराबंधिन अभी तक 1,13,000 या 14,000 लोग अभी भी अंडर ट्राइल जेल में जितने लोगों पर केस हुआ और जिसके मुकाबले जितने लोग जेल में हैं यह ज़्यादा तर लोग गरीब अथी पिछड़े दलित समाज के लोग हैं जो अंडर ट्राइल हैं फाइनल बात आपने इसको कहा महिला इंपावर्मेंट के नाम पर तो भाई सबसे ज़्यादा प्रताडित तो महिला ही हो रही है इसमें पुलिस वाले अगर आपको जाकर पकड़ लेंगे तो आपके घर की महिला बैचारी वकीलों के थानों के चक्कर लगा रही है तो न इसका कोई प्रमाड है ओवरलोड है पूरे कोट्स जो हैं ओवर क्लॉग्ड है सराबंदी के केस से तो क्यों क्यों लागू कर रहे हो भाई सिर्फ जिद है राजा की जिद है कि हम इसको लागू करेंगे